ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। प्रिय भक्तगणों, आप सभी को सादर प्रणाम। प्रिय भक्तों, आज हम आपको बताएंगे एक ऐसे स्त्रोत को जिसका पाठ करने से विपदाएं स्वतः ही समाप्त हो जाती हैं और समस्त कष्टों से मुक्ति मिलती है। यह स्त्रोत सिद्ध स्त्रोत है। इसको करने से दुर्गा सप्तशती पढ़ने के समान पुण्य मिलता है। इस स्त्रोत का पाठ करने से माँ दुर्गा की विशेष कृपा मिलती है। तो आइए बताते हैं हम आपको कौन सा है वो स्त्रोत। प्रिय भक्तों, वह स्त्रोत है श्री सिद्ध कुंजिका स्त्रोत। इसको करने से समस्त दुख संकटों से मुक्ति मिलती है और माँ दुर्गा की अपने भक्तों पर विशेष कृपा होती है। सिद्ध कुंजिका स्त्रोत को परम कल्याणकारी माना गया है, क्योंकि इसका पाठ करने से मनुष्य को चमत्कारिक रूप से कष्टों से मुक्ति मिलती है और सभी मनोकामनाएं उसकी पूर्ण होती हैं जो इस स्त्रोत को करता है। यह स्त्रोत श्री रुद्रयामल के मंत्र से सिद्ध है और इसे सिद्ध करने की जरूरत नहीं होती। यह अद्भुत स्त्रोत है। इसका पाठ बहुत ही प्रभावकारी और चमत्कारी होता है। इस स्त्रोत का पाठ करने से बड़ी से बड़ी बाधाएं समाप्त होती हैं। यह स्त्रोत श्री रुद्रयामल के गौरी तंत्र में शिव पार्वती संवाद के नाम से वर्णित है। यदि दुर्गा सप्तशती का पाठ मनुष्य को कठिन लगे या पढ़ने का समय ना हो तो उसे सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ करना चाहिए। ये सरल होने के साथ ही बहुत कम समय में ही बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली प्रभावकारी असर दिखाता है। मात्र सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ करने से सप्तशती के संपूर्ण पाठ का फल मिलता है। श्री सिद्ध कुंजिका स्त्रोत के पाठ से मनुष्य को शांति मिलती है और उसकी वाणी और उसके मन को शक्ति मिलती है। इस स्त्रोत का पाठ करने से मनुष्य के अंदर सकारात्मक ऊर्जा प्रवाह होती है। सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ करने से ग्रहों से मिलने वाले कष्ट से भी मुक्ति मिलती है। श्री सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ यदि आप नित्य करते हैं तो इसका इतना चमत्कारी प्रभाव होता है कि यदि आपके ऊपर कोई तंत्र मंत्र करें तो उसका कोई असर आपके ऊपर नहीं होता है। सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ करने का एक और बहुत बड़ा लाभ ये होता है कि आपकी आर्थिक समस्याएं दूर होती हैं, आपको धन प्राप्ति के अवसर मिलते हैं। श्री सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ आप अपनी सुविधा अनुसार किसी भी वक्त कर सकते हैं, लेकिन प्रिय भक्तों, यदि आप शाम की आरती के बाद श्री सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ करते हैं तो ये बहुत ही तेजी से अपना असर दिखाता है, या फिर आप इसे रात्रि के समय में भी कर सकते हैं, तब इस स्त्रोत का पाठ कई गुना बढ़ जाता है। श्री सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ करने के लिए आप माँ देव दुर्गा के सामने शुद्ध घी का दीपक जलाएं और लाल आसन पर बैठकर लाल वस्त्र पहनकर माँ दुर्गा के सामने धूप दीप पुष्प अर्पित कर श्री सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ करें। श्री सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ आप एकांत में और शांति से करें, जल्दबाजी में इसका पाठ बिल्कुल ना करें। तो प्रिय भक्तगणों, ये थी आज की जानकारी। प्रिय भक्तों, अगर आपको हमारी यह जानकारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करें और कमेंट्स में बताएं आपको सिद्ध कुंजिका स्त्रोत कैसा लगता है। धन्यवाद।